गाइज आज हम SSR से Heater का वायरिंग कैसे करते हैं, Temperature Controller से RTD का कनेक्शन कैसे करते हैं, RTD का इंटरलॉक टेम्परेचर कंट्रोल में कैसे करते हैं, Temperature Controller में क्या क्या पैरामीटर का यूज़ होता है, यह सब हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं, यह सब Material की हमें इस सर्किट को बनाने के लिए ज़रूरत होने वाली है। तो हम इसका वायरिंग देख लेते हैं। सबसे पहले हम थ्री पोल एमसीबी के इनपुट साइड में थ्री फेज सप्लाई यानी आरवाईबी फेज कनेक्ट कर देते हैं। उसके बाद हम एमसीबी के आउटपुट साइड से थ्री फेज सप्लाई लेते हैं और SSR की इनपुट साइड को कनेक्ट कर देते हैं, यानी हम ए वन, बी वन और सी वन को थ्री फेज सप्लाई कनेक्ट कर देते हैं। उसके बाद हम थ्री फेज सप्लाई SSR के आउटपुट से लेते हैं, यानी ए टू, बी टू और सी टू से हम थ्री फेज सप्लाई लेते हैं और Heater के थ्री टर्मिनल को कनेक्ट कर देते हैं। उसके बाद हमारा जो Temperature Controller है वो Temperature Controller हमारा 220 वोल्ट सप्लाई पे ऑपरेट होता है। तो हम क्या करते हैं, टू पोल एमसीबी के इनपुट साइड में न्यूट्रल और फेज को एक वायर को कनेक्ट कर देते हैं। एमसीबी के आउटपुट साइड से न्यूट्रल को एक वायर को कनेक्ट कर देते हैं और उस वायर को हम जो हमारा Temperature Controller है उस Temperature Controller के दो नंबर टर्मिनल को न्यूट्रल को कनेक्ट कर देते हैं। सेम हम क्या करेंगे, एमसीबी का आउटपुट साइड से फेज को एक वायर को कनेक्ट करते हैं और उस वायर को हम Temperature Controller के एक नंबर टर्मिनल को कनेक्ट कर देते हैं। जैसे हमारा एमसीबी चालू होगा तो हमारे Temperature Controller को फेज और न्यूट्रल मिल जाएगी, जिससे हमारा Temperature Controller चालू होगा। उसके बाद हम RTD का कनेक्शन कर देते हैं। RTD हमारा यहाँ पे थ्री वायर का है। RTD की जो रेड वायर है, रेड वायर को हम Temperature Controller के टेन नंबर टर्मिनल को कनेक्ट कर देते हैं। RTD की जो नेगेटिव वायर है वो नेगेटिव वायर हम Temperature Controller के इलेवन नंबर टर्मिनल को कनेक्ट कर देते हैं और जो हमारा आउटपुट वायर है वो आउटपुट वायर हमारे Temperature Controller के ट्वेल्व नंबर टर्मिनल को कनेक्ट कर देते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं हमने RTD का कनेक्शन कर दिए। हम स्टेप बाय स्टेप कनेक्शन करेंगे जिससे आपको कोई भी डाउट नहीं रहेगा। अब हम SCR का कनेक्शन कर देते हैं। सोलह नंबर और सत्रह नंबर हमारा SCR का टर्मिनल का पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल है। तो हम क्या करेंगे, सोलह नंबर टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट कर देते हैं और उस वायर को हम SSR के पॉजिटिव टर्मिनल को कनेक्ट कर देते हैं। हमारा जो सत्रह नंबर का टर्मिनल है वो सत्रह नंबर टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट कर देते हैं और उस वायर को हम SSR के नेगेटिव टर्मिनल को कनेक्ट कर देते हैं। अब हम इंडिकेशन लैम्प का कनेक्शन करते हैं, जिसमें हमारा सेवन, एट और नाइन टर्मिनल हमारा एन ओ, एन सी और कॉमन टर्मिनल है, जिसमें हमारा नाइन टर्मिनल कॉमन का है, एट टर्मिनल एन ओ का है और सात टर्मिनल एन सी का है। तो हम क्या करते हैं, एक नंबर टर्मिनल से नाइन नंबर टर्मिनल को एक वायर को कनेक्ट कर देते हैं। यानी हमने क्या किया, 220 वोल्ट सप्लाई में जो फेज है वो फेज को ले लिया है और नाइन नंबर कॉमन टर्मिनल को उस वायर को कनेक्ट कर दिया है। उसके बाद हम एट नंबर टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करते हैं और उस वायर को हम ग्रीन लैम्प के एक टर्मिनल को कनेक्ट कर देते हैं। ग्रीन लैम्प को चालू होने के लिए चाहिए न्यूट्रल, तो हम क्या करेंगे, एमसीबी के आउटपुट साइड से न्यूट्रल को एक वायर को कनेक्ट कर देते हैं और उस वायर को हम डायरेक्टली ग्रीन लैम्प को कनेक्ट कर देते। उसके बाद हम Temperature Controller के एनसी टर्मिनल को यानी सेवन टर्मिनल को एक वायर को कनेक्ट कर देते और उस वायर को हम रेड लैम्प के एक वायर को कनेक्ट कर देते। रेड लैम्प को चालू होने के लिए चाहिए न्यूट्रल, तो हम क्या करेंगे, एमसीबी के आउटपुट साइड से डायरेक्टली न्यूट्रल के एक वायर को कनेक्ट कर देते और उस वायर को हम रेड लैम्प को कनेक्ट कर देते। तो गाइज यहाँ पे हमारा वायरिंग हो गया है। तो हमने यहाँ पे फोर्टी का सेट पॉइंट सेट किया है और जो हमारा एक्चुअल टेम्परेचर है वो एक्चुअल टेम्परेचर हमारा है थर्टी। थर्टी से फोर्टी तक जाने के लिए हमारा Heater को चालू होना ज़रूरी है। तो उसके लिए क्या होगा, जो हमारा जो SSR है वो SSR कंटिन्यूसली चालू रहेगा। जब तक हमारा सेट पॉइंट सेट नहीं होता तब तक हमारा ग्रीन लैम्प चालू रहेगा। मतलब जो कॉमन में सप्लाई दे दिया है वो कॉमन का सप्लाई हमारा एनओ में मिल जाएगा। लेकिन जैसे हमारा सेट पॉइंट चालीस में हो जाएगा तो उसके बाद हमारा ग्रीन लैम्प बंद हो जाएगा और रेड लैम्प चालू होगा, यानी हमारा SSR बंद होगा। जैसे हमारा SSR बंद होगा तो हमारा Heater भी बंद होगा। उसके बाद जैसे हमारा सेट पॉइंट एक से कम होता है, मतलब चालीस से कम होगा यानी थर्टी नाइन होगा, तो भी हमारा ग्रीन लैम्प चालू होगा और हमारा SSR चालू होगा, जिससे हमारा Heater चालू होगा। जैसे सेट पॉइंट सेट होगा तो ग्रीन लैम्प बंद होगा और रेड लैम्प चालू होगा, जिससे हमारा SSR बंद होगा। यह प्रोसेस हमारी कंटिन्यू रहेगी। और जो हमारा एक्चुअल टेम्परेचर है वो एक्चुअल टेम्परेचर Temperature Controller में RTD से दिखता है। मतलब जैसे RTD की वैल्यू चेंज होगी तो हमारा जो Temperature Controller है वो Temperature Controller की वैल्यू कम ज़्यादा होगी। गाइज उम्मीद है आपको मेरे इस वीडियो में कुछ नया सीखने को मिला होगा। आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल सके। तो गाइज़ मैं मिलता हूँ एक और नई वीडियो को टॉपिक के साथ। धन्यवाद।